तो चलो सबसे पहले आज स्टार्ट करते हैं खुशखबरी से, जो कि वैसे तो खुशखबरी है लेकिन किसी के लिए दुख खबरी भी हो सकती है, और वो बंदा कौन है वो भी आपको बताऊंगा, शायद आप समझ ही जाओगे खुद जैसे मैं आपको बताऊंगा बात। बडी मर्फी यानी कि बडी मैथ्यूज जिनको जिनका नेम है, और रिया रिप्ली जो कि रियल लाइफ में कपल हैं, उन्होंने शादी कर ली और इस बात को उन्होंने अपने इंस्टाग्राम पे कोलैबोरेटिव पोस्ट डाल के बताया, और जहां पे उन्होंने कैप्शन लिखा कि मरते दम तक वो एक दूसरे का साथ देंगे। और जो डेट है वो है तेईस जून की, यानी कि आज कितनी डेट हो गई, आज है सत्ताईस जून, तो अभी से चार दिन पहले जो है इन्होंने शादी कर ली है। तो आपको पता है वहाँ पर ऐसा कल्चर रहता है कि पहले वो बहुत टाइम तक एक दूसरे को डेट करते हैं, फिर साथ में रहते हैं और उसके बाद शादी। तो उनके लिए शादी बहुत ही मतलब मतलब हर किसी के लिए होता है, तो उनके लिए बहुत बड़ा होता है कि भाई चलो हमको हमेशा ही साथ में रहना है। तो ये जो है खुशखबरी हो गई उनके लिए। अब डोमिनिक मिस्टीरियो जो कि अगर आप ऑन स्क्रीन में देखो तो वो हैं स्टोरी लाइन में रिया रिप्ली के पसंदीदा, या फिर वो एक दूसरे को पसंद करते हैं, लेकिन अगर आप उनका कमेंट देखोगे तो बिल्कुल अलग है। यहाँ पे देख सकते हो आप, उन्होंने हार्ट वाली इमोजी और साथ में वो ऐसे जो दोनों हाथ उठा के वाली इमोजी उसको पोस्ट किया हुआ है। तो ये हमने वैसे भी सोशल मीडिया पे पहले देखा ही हुआ है कि ये इनकी जो स्टोरी लाइन है वो टीवी पे अलग होती है और जो रियल लाइफ में फिर वहाँ पे ये अलग ही चलते हैं थोड़ा सा। तो कह सकते हैं कि इतनी ज़्यादा मतलब सबसे इंपॉर्टेंट स्टोरी लाइन होने के बावजूद भी जो बैलेंस है रील और रियल लाइफ का वो अच्छे से मेंटेन हो रहा है। Okay, hello chatters, my name is Rohit and you are watching Wrestle Chatter. Welcome है गाइस आपका वॉइस ऑफ रेसलिंग के एक और नए एपिसोड में। और सबसे पहले तो आपको ये बता दूं कि Jacob Fatu को हल्के में लेने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है। ये शायद मैंने कल वाली वीडियो में भी बोला था कि जो टोंगा लोआ टामा टोंगा उनको इतना तगड़े वे में नहीं दिखाया जितना Jacob Fatu को दिखाया। तो पैट मैकेफी के शो पर एक एक नहीं दो वर्ड यूज़ किए उन्होंने Jacob Fatu के लिए, और वो उनको बोलते हैं game changer. अब ट्रिपल एच की नज़रों में जो Jacob Fatu हैं वो game changer है। तो I think इसी बात से हमको समझ जाना चाहिए कि उनकी उनकी जो इम्पोर्टेंस है ब्लड लाइन में बहुत ज़्यादा होने वाली है, क्योंकि आ, मतलब जैसा भी इन दोनों को इंट्रोड्यूस किया था टोंगा ब्रदर्स को, तो इनको दिखाया ठीक तरीके से दिखाया, लेकिन Jacob Fatu को अलग तरीके से दिखाया। और अब ट्रिपल एच खुद कह भी रहे हैं, और आपको याद होगा I think जब Jacob Fatu के बारे में आपको रूमर्स ही बता रहा था कि वो डब्ल्यू डब्ल्यू के में आ सकते हैं, इवन शायद उस टाइम पे साइन हो गए थे वो, मैंने इंस्टाग्राम पे एक वीडियो डाली थी उसमें उस साइज़ के साथ वो जो हरकतें कर रहे हैं, जैसे आप केविन ओवेंस को देखते हो ना कि भाई भारी भरकम बंदा है, लेकिन उसके बावजूद भी वो जो है काफ़ी ऐसे उड़ी मारता है इधर उधर, तो वैसा ही Jacob Fatu का भी मैं बोलूँगा केविन ओवेंस से ज़्यादा है वो। तो शायद फिर वो अभी तो हमने वैसे एक हफ्ते ही देखा है Jacob Fatu को, अभी देखो धीरे धीरे जो स्टोरी है उसमें उनका रोल कैसे होता है और उनका जो कैरेक्टर है वो और कितना स्ट्रॉन्ग बनता जाता है। अगला जो स्मैकडाउन का शो है भाई, उसके बारे में तो आज इस वीडियो में बताने के लिए बहुत कुछ है। सबसे पहले तो मैं आपको कितने लोग आने वाले हैं स्मैकडाउन में वो बताने वाला हूं और कहां से होने वाली है, शायद पता ही है आपको मेडिसन स्क्वायर गार्डन से ये होगी। और इसकी जो कैपेसिटी है भाई पंद्रह हज़ार के आसपास जो टिकट्स हैं वो ऑलरेडी बिक चुकी हैं। तो आप सोचो स्मैकडाउन का शो जहां पे पंद्रह हज़ार लोग आने वाले हैं, ये वो अटेंडेंस है जो कि डब्ल्यू डब्ल्यू के प्रीमियम लाइव इवेंट्स के अंदर भी होती है। तो सोचो स्मैकडाउन के शो के लिए ये है तो कितना बड़ा वो शो होने वाला है और उस शो पर क्या चीज़ आप एक्सपेक्ट कर सकते हो उसको थोड़ी देर में डिस्कस करेंगे। लेकिन जस्ट मैंने आपको वीडियो के स्टार्ट में बता दिया कि इस मतलब स्मैकडाउन में बहुत कुछ होने वाला है, अभी उसको धीरे धीरे अभी और अनफोल्ड करेंगे। बट नेक्स्ट पहले हम बात करते हैं मंडे नाइट रॉ के पीक नंबर्स के बारे में। तो जैसे मैंने बोला ही भाई, जो डोमिनिक की स्टोरी है, जो रिया रिप्ली की स्टोरी है, उसमें फैंस कितना ज़्यादा इन्वेस्टेड हैं, तो जो टीवी नंबर्स है वो भी कुछ ऐसे ही बताते हैं। मैंने आपको मंडे नाइट रॉ की व्यूअरशिप तो बताई थी, लेकिन जो पीक नंबर्स आए मंडे नाइट रॉ की व्यूअरशिप के, वो लिव मॉर्गन, डोमिनिक मिस्टीरियो, रे मिस्टीरियो और ज़ेलिना वेगा के सेगमेंट के टाइम पर ही थे, यानी कि जब डोमिनिक मिस्टीरियो और लिव मॉर्गन वहां पर थे। हालांकि उससे थोड़ा सा ही पीछे ये सेथ रॉलिंस और डेमन प्रीस्ट वाला सेगमेंट है, लेकिन ऑलमोस्ट कह सकते हैं कि मतलब ऑलमोस्ट बराबर ही है, लेकिन फिर भी अगर पीक नंबर्स देखें तो वो उस टाइम पर ही है जब लिव मॉर्गन और डोमिनिक मिस्टीरियो साथ में थे। तो टीवी पर भी जिसको सबसे छोटा मैट्रिक देखा जाने लगा है अब कि भाई ये तो इतना मैटर नहीं करता, उसमें भी अच्छे नंबर्स लेके आ रहा है सेगमेंट। तो कह सकते हैं डब्ल्यू डब्ल्यू की जो स्टोरी लाइन है, जिस प्लान के साथ उन्होंने चीज़ों को लेके सोचा था उसका एग्जीक्यूशन सही है और उसके रिजल्ट भी जो है बहुत अच्छे आ रहे हैं। नेक्स्ट शेन मैकमैहन के बारे में बात करते हैं तो आ, मैंने तो नहीं बताया था उसको, लेकिन चेतन ने शायद पाँच छः दिन पहले किसी एक वीडियो में बताया था शेन मैकमैहन और ऑल एलीट रेसलिंग के बारे में कि शायद शेन मैकमैहन AEW में जा सकते हैं। तो टोनी खान ने इसके बारे में कुछ खुल के कमेंट किया। वो बोलते हैं कि आ, मैंने भी रूमर्स सुने हैं कि वो बंदा जो इन्वेस्टेड है, इंटरेस्टेड है हमारी कंपनी में, तो मैं अभी शेन मैकमैहन से मिला तो नहीं हूँ, लेकिन उन्होंने बोला कि हमारे जो म्यूचुअल फ्रेंड्स है वो काफ़ी ज़्यादा हैं और शेन मैकमैहन का हमेशा ही वेलकम किया जाएगा AEW कंपनी के अंदर। तो यानी टोनी खान ने तो दोनों हाथों से ओपन आर्म्स के साथ वेलकम कर दिया है भाई शेन मैकमैहन, तुम्हें जब आना तुम आ सकते हो। और वैसे भी टोनी खान के लिए ना सिर्फ वो एक रेसलर अच्छे हो सकते हैं, बल्कि बिहाइंड द सीन क्या प्रोसीडिंग है उसमें हेल्प कर सकते हैं। एंड ऑब्वियसली फिर एक हाइप और बस तो क्रिएट कर ही देंगे कि भाई विंस मैकमैहन का बेटा, यानी जिसकी पहले डब्ल्यू डब्ल्यू होती थी, अब वो AEW कंपनी के साथ है। तो ऐसे धमाके वाले फैक्टर थोड़े पसंद आते हैं टोनी खान को, तो पता नहीं क्या होगा, लेकिन जस्ट अभी तो इसको हम ऐसे मज़े के लिए ले सकते हैं, बाकी ज़्यादा अभी इसके पीछे मेरे को नहीं लगता दिमाग लगाने की ज़्यादा ज़रूरत है। नेक्स्ट बात करते हैं डीन एम्ब्रोज के बारे में। और भाई साहब ये क्या हो गया इतने सालों में, मतलब जब से डीन एम्ब्रोज कंपनी से गए, मैंने तो ये होते हुए नहीं देखा, लेकिन ये अब हो रहा है। तो डब्ल्यू डब्ल्यू का वॉल्ट वाला चैनल है, ये मैंने अपने मतलब काफ़ी आई थिंक एक महीने पहले बताया था चैनल पे कि वॉल्ट डब्ल्यू डब्ल्यू के कोई प्रोग्रामिंग है, लेकिन ये एक यूट्यूब चैनल है जो कि वैसे हमारे लिए अवेलेबल नहीं है, क्योंकि डब्ल्यू डब्ल्यू ने कंट्री वाइज इसको इंडिया के हिसाब से आई थिंक ब्लॉक किया हुआ है, तो आप वहाँ पे कॉन्टेंट नहीं देख सकते, लेकिन ट्वीट हम ज़रूर देख सकते हैं। और उस ट्वीट में क्या है, पूरी जो शील्ड की, आ, पूरा जो शील्ड की जो प्लेलिस्ट है उसको डाला गया 2012 से 2014 तक, दो घंटे से ये ऊपर की है। और यहाँ पर खुले आम Roman Reigns, सेथ रॉलिंस और डीन एम्ब्रोज के नेम को मेंशन किया गया है। और इसके बाद तो भाई ये जो ट्वीट फटा है और इस पर लोगों के जो रिएक्शन आए हैं, जो लोगों ने रिस्पॉन्स दिखाया इस चीज़ को लेकर कि भाई डीन एम्ब्रोज को फाइनली मेंशन किया जा रहा है, क्योंकि आपको पता है कि कई बार हमने ये भी देखा है कि जब डब्ल्यू डब्ल्यू क्लिप्स डालती है और Roman Reigns, सेथ रॉलिंस या शील्ड डीन एम्ब्रोज की बात होती है तो पर्पसली जहाँ से डीन एम्ब्रोज को होना चाहिए वहाँ से भी उड़ा देते हैं, बट यहाँ पे तो भाई कुछ अलग ही चल रहा है। तो ये लोगों को एक बहुत पॉजिटिव साइन लग रहा है इस चीज़ को लेके कि Dean Ambrose W W में आएंगे। बाकी कॉन्ट्रैक्ट वाली सिचुएशन उनकी क्या है वो सब मैंने आपको एक्सप्लेन किया हुआ है। लेकिन एक और ट्वीट है वो भी मैं आपको दिखाता हूँ कि कैसे लोग भी पगलाए हुए हैं भाई डीन एम्ब्रोज को लेके आओ। ये थोड़ा सा पुराना ट्वीट है, ये तेईस जून के आसपास का है, जहाँ पे आप देख सकते हो बारह हज़ार लाइक्स हैं इसके ऊपर, जहाँ पर कहा जा रहा है कि ये डीन एम्ब्रोज ने क्या कर लिया भाई। अच्छा खासा अगर वो बंदा डब्ल्यू डब्ल्यू कंपनी में होता तो इस समय जैसे Roman Reigns और सेथ रॉलिंस बढ़िया चल रहे हैं, वो बंदा भी बढ़िया चल रहा होता। तो इस तरीके से डीन एम्ब्रोज की जो डिमांड है वो चल रही, मतलब हम तो चाहते हैं भाई डीन एम्ब्रोज को देखना। और मेरी तो हैवी बोल्ड प्रेडिक्शन भाई, मुझे तो लगता है कि एक ना एक बार इससे पहले कि डीन एम्ब्रोज रिटायर हों, Roman Reigns सेथ रॉलिंस सब रिटायर हों, एक ना एक बार शील्ड तो वापस ज़रूर आने वाली है। अभी डीन एम्ब्रोज का कॉन्ट्रैक्ट I think मैंने बताया छब्बीस सत्ताईस के आसपास तक है ऑल एलीट रेसलिंग के साथ, तो तब तक तो शायद वो चलेगा, या कॉन्ट्रैक्ट अभी बीच में भी एंड हो जाता है। वो सिचुएशन भी हमने AEW के साथ देखी है, जैसे सीएम पंक वाले केस में देखा, तो उसके वो फिर एक आ, कह सकते हो उसको एक एक्सेप्शन हो जाता है। तो किसी भी तरीके से आप इसे देख सकते हो, बट थिंग्स लग रही हैं पॉजिटिव कि चलो डब्ल्यू डब्ल्यू की तरफ से तो पूरा खुला है। बाकी डीन एम्ब्रोज थोड़ा सा सन की आदमी है भाई, उसके हिसाब से वो जो, जो जब करेंगे जैसे करेंगे वैसे होगा, लेकिन क्योंकि उनकी फ्रेंडशिप अच्छी है डब्ल्यू डब्ल्यू के लोगों के साथ, तो वो जो ब्रिज है वो हमेशा ही वहाँ पर रहेगा। बाकी अब इसके बारे में ज़्यादा बात नहीं करते, बस होप्स हैं कि डीन एम्ब्रोस आएंगे जरूर डब्ल्यू डब्ल्यू कंपनी में। नेक्स्ट Roman Reigns के बारे में बात करते हैं भाई, और मेरे तो दिमाग से नहीं उतर रही है बात कि ऐसा कैसे हो सकता है। ये Roman Reigns की फ़ोटो आई है जो कि उन्होंने रिसेंटली हॉस्पिटल को विजिट किया अपने फ़ैन से मिलने के लिए, क्योंकि आपको पता है हॉस्पिटल में मतलब थोड़ा सा एनवायरनमेंट अच्छा करने के लिए, या फिर जैसे मेरे जैसे आपको कोई पसंदीदा है, कोई आपका फेवरेट सुपरस्टार बंदा है वो आपसे मिलने आ जाए तो आपको कितना मेंटली बढ़िया फील होगा, जैसे मेकअप विश वाली चीज़ होती है वैसे कुछ आप इसे सिमिलर कह सकते हो। तो Roman Reigns अपने फ़ैन से मिलने के लिए गए थे, यहाँ पर आप उनकी फ़ोटोज़ देख सकते हो। और मैं सोच रहा हूँ कि अभी तो Roman Reigns के फादर के बारे में हमने अनफॉर्चुनेट न्यूज़ सुनी, लेकिन उसके बावजूद भी Roman Reigns अपने काम को लेके कैसे डेडिकेटेड हैं कि वो हॉस्पिटल पहुंच गए अपने हार्ड टाइम में दूसरों के हार्ड टाइम को थोड़ा सा ईजी करने के लिए। तो ये तो भाई माननी पड़ेगी Roman Reigns की बात। और सिर्फ Roman Reigns की नहीं बल्कि Cody Rhodes के बारे में एक बड़ी अच्छी चीज़ पता चली, मैंने सोचा इसको भी साथ में शेयर कर देता हूँ। ये एक लाइव इवेंट के अंदर Cody Rhodes ने किसी एक फ़ैन से प्रॉमिस किया था कि मैं भाई तेरे जो जन्मदिन की पार्टी होगी उसमें आऊँगा, और यहाँ पे फिर अब Cody Rhodes लिख भी रहे हैं कि भैया प्रॉमिस किया है तो निभाना पड़ेगा, और स्पेशली फ्लाइट वगैरह लेके बस से पता नहीं कहीं से तो वो जा रहे हैं और उस अपने फ़ैन की पार्टी को वो अटेंड करेंगे। तो सोचो मतलब कितना अजीब है कि जैसा ऐसा इमेजिन करो ना, आपको कोई फेवरेट बंदा है और वो अचानक से आपकी पार्टी में है, आपकी जन्मदिन की, आपके स्पेशल दिन वाले। तो ये जो है Roman Reigns और Cody Rhodes के अच्छे काम हैं, जो कि अच्छे काम हैं, तो अच्छा इसलिए मतलब अच्छे लोगों के साथ फिर अच्छा ही होना चाहिए, बस कुल मिला के ये बात है। Drew McIntyre के बारे में बात करते हैं भाई, तो Drew McIntyre की इस वीडियो को अगर आप देखोगे आप लिटरली ये सोचोगे भाई मैं कितना अच्छा इंसान, मतलब मैं नहीं आप खुद कितने अच्छे इंसान हो, क्योंकि Drew McIntyre की इस वीडियो को देख के लग रहा है भाई ये बंदा क्या है। Drew McIntyre ने ये बोला कि सीएम पंक बोल रहा था ना कि जब तक उसके अंदर सांसें बाकी हैं वो Drew McIntyre को चैंपियन कभी भी नहीं बनने देगा, तो देख सीएम पंक मैंने तेरा वो हाल किया है कि तेरे को मैं सामने दिखाऊंगा, तेरे को पूरा नहीं ख़त्म किया मैंने, अभी तेरे अंदर चीज़ें छोड़ी हुई हैं। और साथ में वो ब्रेसलेट भी उन्होंने जो पहना हुआ था उसको दिखा के टॉन्ट और मॉक कर रहे होते हैं। प्रेस कॉन्फ्रेंस में जो उन्होंने वर्ड्स यूज़ किया था उसी को, मतलब AEW की प्रेस कॉन्फ्रेंस जो हुई थी सीएम पंक की, जो बहुत कॉन्ट्रोवर्शियल थी, वहीं से उन्होंने जो वर्ड्स हैं उसके रेफरेंस में भी बातें करी हैं। और ये ड्रू मैकेंटायर ने बोला खुद ही कि I am effing psychopath. उन्होंने इस चीज, मतलब यहाँ ड्रू मैकेंटायर बिल्कुल पागल किस्म का बंदा लग रहा है भाई कि ये बंदा कुछ भी कर देगा, बस अब इसको चैंपियन बनना। कहते हैं कि अभी मेरे पास चैंपियनशिप होनी चाहिए थी, लेकिन उस गाली बकते हुए सीएम पंक बंदे की वजह से वो चीज़ नहीं हो पा रही। तो ये तो ड्रू मैकेंटायर सीएम पंक की स्टोरी लाइन, मतलब जैसा एक्सपेक्ट किया था मुझे लग रहा है मेरे को तो उससे भी ज़्यादा एक्सट्रीम होती हुई लग रही है। मुझे लगा था कि दोनों एक बार फिट हो जाएंगे तो उसके बाद जब आएंगे तो मज़ा आ जाएगा, लेकिन ये मज़ा छोड़ो भाई, ये तो ऐसा लग रहा है कि अब एक दूसरे की, मतलब वो ऐसा लग रहा है वो लाइन ही ब्लर होनी शुरू हो गई है कि W W is a scripted show और सब कुछ असली में हो रहा है। ये, ये रियल फैक्टर ऐड हो रहा है, जो कि मुझे लगता है ब्रॉक लेसनर के साथ, ब्रॉक लेसनर की स्टोरी में बहुत होता था। अब वैसे कोई कंपैरिजन नहीं है कि ब्रॉक तो मतलब अलग ही बीच किस्म का, लेकिन यहाँ मुझे वैसे थोड़ी सिमिलर वाइब आ रही है। बाकी आप बताओ आपका क्या ओपिनियन है ड्रू और सीएम पंक की स्टोरी के ऊपर। हम चलते हैं हमारी आज की नेक्स्ट फाइनल स्टोरी के बारे में, और मैं पता नहीं आप इसको किस तरीके से लोगे या किस तरीके से देखोगे, लेकिन ये स्मैकडाउन कुछ अजब गजब होने वाली है। सबसे पहले तो मैंने आपको बता दिया कि ये जो स्मैकडाउन है वो मेडिसन स्क्वायर गार्डन से होगी। बहुत सारे लोग आ रहे हैं मेडिसन स्क्वायर गार्डन, आपको पता है ऐसा शो है जहां पर डब्ल्यू डब्ल्यू ई बड़े बड़े मूवमेंट्स करने के लिए जानी जाती है। तो ज़ेरो न्यूज़ की तरफ से एक ट्वीट आता है जहां पर लिखते हैं एक्सपेक्ट the unexpected, और साथ में उन्होंने वही स्मैकडाउन की जो डेट है उसको लिखा। और उसके बाद जो उन्होंने ट्वीट किया भाई, वो लिखते हैं कि ये जो एक्नॉलेजमेंट सेरेमनी होने वाली है फ्राइडे को, ये इलेक्ट्रीफाइंग हो सकती है। अब इलेक्ट्रीफाइंग जब वर्ड आता है तो मुझे बताने की जरूरत नहीं, हमारे दिमाग में The Rock का नेम आता है, तो क्या रॉक यहाँ पे आने वाले हैं? अब देखो इसको अगर मैं थोड़ा सा डिकोड करने की कोशिश करूँ तो ये सेगमेंट है क्या? ये है blood line ceremony. Blood line ceremony में एक्नॉलेजमेंट होगी, और अगर हम बैड ब्लड लाइन की बात कर रहे हैं तो रॉक उस बैड ब्लड लाइन की साइड है। तो अगर मैं इस एंगल को जोड़ूं तो क्या ये एक्नॉलेजमेंट सेरेमनी रॉक के लिए हो रही है कि सारे के सारे लोग रॉक को आके एक्नॉलेज करेंगे? अब रॉक के स्टेटस के बारे में आपको बताया था, वो तो अपनी मूवी शूटिंग और अभी इंजरी वगैरह उनको चल रही है, हालांकि वो वो रीज़न नहीं जिसकी वजह से एक अपीयरेंस नहीं कर सकते रॉक, वो डेफिनेटली एक अपीयरेंस कर सकते हैं। भाई कुछ लोगों का ऐसा भी कहना है कि एक सरप्राइज Roman Reigns का रिटर्न भी हो सकता है, तो पता नहीं मुझे, लेकिन एक्सपेक्टेशन आप हाई रख सकते हो। इस बार मैं ये नहीं बोलूँगा कि एक्सपेक्टेशन मत रखो, क्योंकि जिस हिसाब से सारी चीज़ें अलाइन हो रही हैं, ऐसा लग रहा है कि ये ब्लड लाइन का एक्नॉलेजमेंट सेरेमनी वाला सेगमेंट कुछ बहुत बड़ा धांसू मैसिव हो सकता है। अब रॉक के आने की पॉसिबिलिटी मैं तो वैसे इसको कम मानूंगा, जिमी ऊसो, Roman Reigns, पता नहीं क्या क्या हो सकता है भाई, जिसमें आपको जैसा एक फैन के पर्सपेक्टिव से फील कर रहा हूँ वैसा बता रहा हूँ, क्योंकि इस पॉइंट पे जब बहुत ज़्यादा डेट्स क्लोज आ जाती हैं ना तो फिर ये ट्रिपल एच भी मामला इधर उधर कर देते हैं, जो ओरिजिनल प्लान्स होते हैं वो उसमें भी चेंजेस लेके आ जाते हैं। तो अब देखो स्मैकडाउन के अंदर क्या होता है। भाई गाइस ज़्यादा ही मत सोचना कि मैं बहुत ज़्यादा रिलैक्स होकर वीडियो बना रहा हूँ, क्योंकि मैं अभी इसी तरीके से वीडियो बना सकता हूँ। ये वीडियो अच्छी लगी तो उसे लाइक ज़रूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर दो ऐसी और मस्त वीडियोस के लिए, और तब तक फिर लेते रहो ज़िंदगी के मज़े।